दोस्तों अगर बॉलिवुड फिल्म इंडस्ट्री में किसी का राज रहा है तो वो है अभिनेता, गोविंदा, सल्मान खान, अजिदेव गण और अक्षे कुमार जिनोंने अपने शुरुआती दौर में ही फिल्म इंडस्ट्री से अपने अपने नाम का टाइटल हासिल कर ल पर एक दौर ऐसा था जब इस चारोही अभिनेताओं का दिल एक ही अभिनेतरी पर आया था, जी हाँ सही सुना आपने एक समय में इन चारोही अभिनेताओं ने बॉलिवुड इंडस्ट्री की एक ही खुबसूरत अभिनेतरी को अपना दिल दिया, तो आखिरकार कौन है व हौलिविड इंडस्ट्री की खुपसूरत अधकारा करिश्म कपूर हैं जी हां सही सुना अपने अभिनेतरी करिश्म कपूर जिन से अभिनेता गोविंदा सल्मान खान रक्षिकुमार और अजिदेव गन ने एक ही समय में प्यार किया था सबसे पहले बात करते हैं अभिनेता गोविंदा और करिश्म कपूर के लव केमिस्ट्री की शायदी कोई ऐसा ब्यक्ति होगा जो नभ्भे के दशक की खुपसूरत चोड़ी गोविंदा और करिश्म के लव केमिस्ट्री के बारे में ना जानता हो नफे के तशकमीनों ने एक या दोने ही बलगी राजबाबो, खुद्दार कुली नमबर वन, हीरो नमबर वन जैसी कई सूपर डूपर हिट फिल्मों में साथ काम किया था और इन फिल्मों की शूर्टिंगे तुरान ही दोनों एक दूसरे के इतने करीब आ गये थे कि दोनों के लिंक अप की खपरे एक तरफ सुर्खियां बटोर रही थी लेकिन हैरानी की बात तो ये थी कि जिस वक्त इन दोनों ने अपने रिलेशनशिप की खपरों को लेकर चर्चाएं बटोरना शुरू गी थी उस वक्त गोविन्दा पहले ही सुनीता की साथ शादी के बंदन में बन चुके थे बस फिर क्या था अभिनेता गोविन्दा को अपनी शादी शुता जिन्दकी की बज़े से अपने इस प्यार की दास्ता को भी इस मोड पर ही छोड़ना पड़ा अब बात करते हैं अभिनेता सलमान खान और करिश्म कपूर की लव रिलेशनशिप की बता दी कि अभीनेता सल्मान खान करिश्म कपूर के प्यार में उस वक्त पागल हो गए थी जब इन्होंने साल 1994 में करिश्म के साथ फिल्म अंदाज अपना अपना में साथ काम किया था और यही वो फिल्म थी जिस दुरान दोनों एक दूसरे के प्यार में गिरफ़तार हो ग की दास्ता मीडिया से बयान नहीं की और देखते ही देखते दोनों एक दूसरे से अलग हो गए अब बात करते हैं अभीनेता अक्षे कुमार और करिश्म कपूर की प्यार की दास्ता की अभीनेता अक्षे कुमार और करिश्म कपूर की खबरे भी कुछ कम नहीं है बता दे क कुमार करिश्म कपूर को इतना चाने लगे थे कि उस टाइम की मैगजीन का कवर पेज भी इन्हीं की तस्वीरे हुआ कर दी थी पर इन दोरों की रिलेशन्शिप को जादा समय तक नहीं चल पाया था क्योंकि खबर ये थी कि अक्ष्य कुमार एक ही समय में दो अभिनेत्रिय के रिलेशन्शिप के बारे में ना जानता हो यो दो अभिनेत्री करिश्मा पहले ही अपने आक्टिंग कर्या की शुरुआत कर चुकी थी लेकिन इन्हें असली पहचान साल 1992 में आई फिल्म जिकर से मिली थी जिसमें इन्हों ने आजे देवगन के साथ मुख्या भूमी का निभाई थी इस मुवी में साथ काम करने के द्वारान अक्षिय करिश्मा एक दूसरे के इतने प्रभावित हुए थे कि दोनों ने असल लाइफ में भी एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया था और दोनों की रिलेशन्शिप काफी लंबे समय तक बरकरार भी रही थ पस्तक दी तब करिश्मा ने आखरी फैसरा लेते हुए अजय का साथ हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया तो दूस्तों अगर आपको चांस मिले अभिनेतरी करिश्मा कपूर के साथ इन में से किसी भी अभी नीता की जोड़ी को देखने का तो आपके सभी नीता की जोड करिश्मा कपूर के साथ देखना पसंद करेंगे आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही बॉलिविट इंग्रसी से जुड़ी एसी और मसालेदार खबरों को देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें